हर एक अगुआ सबसे पहले तो अपना भेजा खर्च करना बंद करे, अपनी युक्तियों को कचरे के डब्बे में डाल दे, अपनी सूझबूझ को माटी में मिला दे और ठहरे प्रभु के चरणों में। और एक ऐसी जिंदगी जिससे उसका मन लग जाए कि वो हमको प्यार करने लगे, वो हमको पसंद करने लगे। और जब वो हमको पसंद करने लगे तब हम उसके प्रेम में गिर पड़े, तब वो अपना अभिषेक देगा और तब हमारे द्वारा जो कुछ भी होगा वो एक स्थायी धन होगा। हालेलुया। मिनिस्ट्री को शॉर्ट टर्म पर सोच में लाने वाला अज्ञानी है, अधूरा है। रातों रात कलीसिया नहीं बनती, रातों रात चेला नहीं बनता, रातों रात कोई सेवक नहीं बनता, अपनी सूझबूझ से सेवक नहीं बनता। जिन नए चरवाहों को प्रभु खड़ा करना चाहता है वो टोटली डिफरेंट होंगे। मैं जो वचन आज प्रभु ने हमको यशायाह की किताब में दिया कि मैं तुम्हारे लिए एक नए चरवाहों को दूंगा और वो वो चरवाहे होंगे जिसमें कलीसिया निडर होगी और उनमें से कोई खोने नहीं पाएगा। यिर्मयाह पढ़े थे ना, माफ कीजिएगा, यिर्मयाह बाईस तेईस, मैं उनके लिए अर्थात विश्व की कलीसिया के लिए, उन भेड़ों के लिए ऐसे चरवाहे नियुक्त करूंगा जो उन्हें चराएंगे। That means परमेश्वर एक ऐसी लीडरशिप तैयार करने जा रहा है, ऐसे सेवक तैयार करने जा रहा है, ऐसे चरवाहे तैयार करने जा रहा है जो कलीसिया के अंदर डर को समाप्त करेंगे और वे विस्मित होंगे और वे कभी खोएंगे नहीं। ऐसे वाले अगुओं को प्रभु खड़ा करने जा रहा है, ऐसे चरवाहों को प्रभु खड़ा करने जा रहा है। तो उसका मॉडल हमने देखा कि वह कंकर को पत्थर में बदलेगा और कंकर को पत्थर में बदलने की पांच आवश्यकताएं हमने पढ़ी, जिसमें अभिषेक के अधीन रहकर उसकी बात मानने वाले दाऊद के समान या उन तीन सौ लोगों के समान जिसको प्रभु युद्ध के लिए काम में लाता है। दाऊद को शामुएल, दाऊद को शाऊल की जगह काम में लेके आया। गिदोन के तीन सौ लोग बहुत थे।
हालेलुया। सो आज अपने वच, आज के वचन में हम सबको ये खोज करने की जरूरत है, क्या हम दाऊद के समान परमेश्वर को प्रसन्न करने वाले व्यक्ति हो सकते हैं? आपको हम एक बात बता दें, जो प्रभु के प्रेम में गिर पड़े ऐसे व्यक्ति के पीछे प्रभु खड़ा रहेगा। हम्म। हनूक भी परमेश्वर के साथ 300 साल तक चलते रहा। वो बीमार नहीं था इसलिए बीमारी के लिए प्रार्थना करने के लिए आया और उसके बाद बपतिस्मा ले लिया होगा। 65, age of 65, he began to walk with God, and 300 years he was walking with God. और एट लास्ट परमेश्वर ने इस, आ, हनूक की मोहब्बत में इतना दीवाना हो गया कि उसने अपने बनाए कानून को तोड़ दिया, उसको मरे बिना ऊपर उठा लिया। ऐसा कोई डिवाइन प्लान नहीं था उसके लिए। एलिया के लिए रहा होगा परंतु हनूक के लिए नहीं था। फिर भी प्रभु ने कहा टेंशन मत ले, तेरे प्यार में मैं इतना पागल हो गया हूं कि अपना कानून भी पैर के नीचे रख दिया, आजा तू मेरे साथ। परमेश्वर के साथ चलने वाले लोग, ये नहीं कि सीटी मारा तो चल पड़े उसके पीछे, किसी ने नोट चमकाया तो मार दिए सैल्यूट, आ मैं तेरे को प्रेसिडेंट बना देता हूं, तो उस प्रेसिडेंट के चक्कर में आज बेचा खरीदी चल रही है। हम भी तो बेचे खरीदी की लिस्ट में हैं। तो प्रभु की सेवा कोई आसान बात नहीं है। संस्थाएँ बेच खरीद रही हैं सेवकों को, वो तो खड़ी की खड़ी कलीसिया खरीद लेते हैं, और आज सेवक भी अपनी पूरी कलीसिया संस्था को बेच देते हैं। तो आप बताइए जरा, कहाँ है प्लीज गॉड्स प्लीजिंग एटीट्यूड्स? वो हरकत कहाँ है जहाँ प्रभु हमको पसंद करे? इस, इस अंत के दिनों में जो प्रभु की प्रसन्नता का ख्याल रखे, जो दाऊद के समान प्रभु को प्रसन्न करने में लगा रहे, उसके लिए खुद को अस्वीकार करना होगा। Then फिर जो है प्रभु आपको कहेगा, मुझे भरोसा है, मुझे मेरे हृदय के अनुसार एक व्यक्ति मिल गया है। वंडरफुल, बहुत ऊँची बात है आज। परंतु क्या करें, वहाँ तो आना पड़ेगा। यदि आपने परमेश्वर की प्रसन्नता का ख्याल किए बिना अपनी मनमानी करके, अपनी ही योजना, अपनी ही बुद्धि खर्च करके आपने परमेश्वर के लिए कुछ करने का प्रयास किया, तो प्रभु कहेगा करो भैया, तुम अपना अपना हिसाब किताब करो, मेरे को तुमसे कोई लेना देना नहीं, तुम्हारी भीड़ भड़क्का से भी कोई लेना देना नहीं मेरे को।
मुझे तो ऐसे अगुए चाहिए, मुझे ऐसे चरवाहे चाहिए जिसके ऊपर मेरे अभिषेक का नियंत्रण हो, जो मुझे प्रसन्न करने के लिए चलें। <clears throat> तो पिता परमेश्वर आपकी सूझबूझ को खोले। आज थोड़ा आ, जटिल भोजन है, थोड़ा हाजमोला टिका लीजिएगा प्रार्थना का, तो शायद डाइजेस्ट हो जाए और जो बात प्रभु कहना चाहते हैं उसको समझ लें, क्योंकि एक नया शिफ्टिंग टाइम है, सेवकाई में एक नया मोड़ आने वाला है, है ना। संस्थाई सेवक, स्वयं सेवक, ये सब उनको बोलेंगे कोई बात नहीं, करो, तुमको जो करना है वो करो, परंतु मेरी जो कलीसिया है उससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं। मुझे तो मेरे हिसाब से काम करने वालों की आवश्यकता है। तब जो है प्रभु हमको सफलता देगा। सो आओ हम गिदोन के 300 लोग बन जाएं, आओ हम शाऊल की जगह छोड़ें, दाऊद की जगह में आ जाएं। आओ हम उन चरवाहों को जिनको प्रभु कहता मैं नहीं जानता, हम उन चरवाहों में आ जाएं जिन्हें प्रभु कहेंगे मैं तुम्हारे लिए ऐसे चरवाहे नियुक्त करेंगे जो एक भी भेड़ को नहीं खोने वाले हैं। हालेलुया। मुझे ऐसे लोग चाहिए जो अपने ख्यालों का त्याग करते हुए परमेश्वर के ख्यालों में सहमत हो गए हैं। तुम्हारे मेरे विचारों में एकता आ गई है, जिसके कारण से मोहब्बत के रास्ते मैं तुम्हें आजकल पसंद करने लगा हूं। हम्म? दुनिया तुम्हें पसंद करे या ना, परंतु प्रभु आपको जरूर पसंद करना चाहिएगा। और यदि प्रभु आपको पसंद करेगा तो सबसे बड़ी सुरक्षा का।